आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारा जो क्वेश्चन है उसमें बोला गया है कि मान लो कि एक f(x है ना, वो है x cube minus three x plus k is equal to zero. इसके जो रूट्स हैं ना, वन negative root हैं और टू positive root हैं, ऐसा बोला गया है। तो हमसे पूछा गया है कि k की वैल्यू क्या होगी और अपने पास ऑप्शंस भी हैं। तो चलो मैं मान लेता हूँ कि एक फंक्शन है, वो क्या है, एक एच एक्स है, ठीक है, और इसकी वैल्यू जस्ट मैं मानता हूँ एक्स क्यूब माइनस में थ्री एक्स, ठीक है, और एक जी एक्स है और उसकी वैल्यू मैं मानता हूँ माइनस ऑफ के, ठीक है। तो अगर मेरा h x is equal to g x है तो क्या होगा देख लो, ये इस टाइम में होगा x cube minus three x, ये इक्वल होगा माइनस ऑफ के के। इसका मतलब कि x cube minus three x plus k is equal to zero, ठीक है। तो ये अपना function f of x is equal to zero ही तो हो रहा है। तो अगर जहाँ पर भी ये h x is equal to g x आता है तो मैं बोल सकता हूँ कि अपना फंक्शन का एक रूट मिलेगा, जो अपना गिवन फंक्शन है उसका एक रूट मिलेगा जितने भी पॉइंट्स पर h x is equal to g x आएगा, ठीक है। तो इसी कॉन्सेप्ट का यूज करते हुए हम आगे बढ़ते हैं। मैं क्या करता हूँ कि पहले एच एक्स के रूट्स निकालता हूँ, h x is equal to zero के, h x is equal to zero के रूट्स निकालता हूँ। X cube minus three x is equal to zero होगा, यहाँ से एक्स को कॉमन करो तो आएगा x square minus three is equal to zero, ठीक है। इसका मतलब कि x की वैल्यू जीरो होगी और x की वैल्यू होगी plus minus of one root of three, ठीक है। तो अगर मैं इसकी साइन का भी चेक कर लूँ कि साइन कैसा रहा होगा, तो अगर मैं ये माइनस रूट थ्री है और अगर ये रूट जीरो है और ये रूट थ्री है, तो देखो ये एच एक्स को, एच एक्स को मैं लिख सकता हूँ कि ये कितना है, x into x plus root three और x minus of root three लिख सकता हूँ आराम से, क्योंकि इसके रूट्स क्या हैं, यही सब हैं, तो फैक्टर में यही आएगा, ठीक है। तो आगे देखो, अगर मेरा ये x अगर root minus of root three से छोटा है, इसका मतलब ये भी negative, ये भी negative, ये भी negative, तो तीनों negative, तो तीनों का प्रोडक्ट क्या होगा, negative. तो इधर कहीं माइनस रूट थ्री से छोटा अगर मैं लेता हूँ x, तो वहाँ पर आएगा हमारा negative वैल्यू, ठीक है। और उसके बाद क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा, negative आएगा, ऐसा अल्टरनेट चलता रहेगा, ठीक है। ये पॉजिटिव यहाँ पर आएगा, negative आएगा, यहाँ पर पॉजिटिव आएगा, ठीक है। ये अल्टरनेट चलता रहेगा। ये आप देख सकते हैं क्योंकि माइनस रूट थ्री से अगर मैं बढ़ा जाता हूँ, क्रॉस करता हूँ, तो ये वाला तो पॉजिटिव हो जाएगा, लेकिन ये दोनों क्या होंगे, negative होंगे, तो तीनों के तीनों क्या हो जाएंगे, पॉजिटिव, ठीक है। ये सही, यही इसी का रूल करते हुए हम इसने यहाँ पर साइन अल्टरनेट ले लिया है, ठीक है। तो चलो आगे बढ़ते हैं।
अब मैं क्या करता हूँ कि ये h x is equal to जितना भी है, h x is equal to क्या है अपना x cube minus three x, मैं इसका ग्राफ प्लॉट करने की कोशिश करता हूँ। तो ये अपना अगर कोऑर्डिनेट एक्सिस है, ठीक है, ये अपना अगर कोऑर्डिनेट एक्सिस है, तो यहाँ पर अगर मैं मान लूँ कि ये क्या है, minus of under root of three है, और ये मैं मान लेता हूँ यहाँ पर कहीं कि ये अंडर रूट ऑफ थ्री है, और ये तो अपना जीरो होता ही है, ठीक है। तो इसका ग्राफ कैसा होगा, देखो हमने पहले ही बताया है कि माइनस रूट थ्री से अगर छोटा होगा रूट तो ये negative होगा, इसका, इसकी वैल्यू negative होगी। तो कुछ इस तरह से अगर मैं मान लेता हूँ कि है, ठीक है, और यहाँ जीरो से टच होता जाना चाहिए, और यह इसका मतलब कि ये कुछ इस तरह से आना चाहिए, ठीक है, और ये रूट थ्री पर भी टच होना चाहिए, मतलब ये कुछ इस तरह से आना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से इसका ग्राफ होगा। ये किसका ग्राफ है, एच एक्स का है, और h x is equal to है x cube minus three x के, ठीक है। अब देखो, अब जो मेरा कंडीशन गिवन है वो देख लेते हैं हम। पहले मैं देख लेता हूँ कि अपना जी एक्स का क्या हालचाल है। तो जी एक्स अपना कितना है, माइनस ऑफ के है, ठीक है, और इसकी वैल्यू कुछ भी हो सकती है, माइनस प्लस कुछ भी हो सकती है, के के वैल्यू पर डिपेंड करता है कि के negative है कि पॉजिटिव है, ठीक है। तो जी एक्स एक तरह से ये कांस्टेंट होगा एक, तो अगर कहीं भी y equal to c type का होता है एक कांस्टेंट, जहाँ पर c अपना कांस्टेंट है, तो इसकी जो ग्राफ होती है वो किस तरह से होती है, वो एक्स एक्सिस के पैरेलल होती है ग्राफ, ठीक है। तो देखो अगर मेरा अपना क्वेश्चन जो गिवन है वन negative चाहिए और टू positive root चाहिए, तो मैं क्या करता हूँ कि पहले मैं ये कहाँ पर है ना, ये कहाँ पर इसकी वैल्यू भी निकाल लेता हूँ कि ये कहाँ पर इसकी मिनिमम वैल्यू है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर अपना जो स्लोप है अपने एच एक्स का वो क्या है, जीरो है, क्योंकि ये यहाँ पर पैरेलल हो गया है एक्स एक्सिस के, तो इसका स्लोप जीरो है, इसका स्लोप जीरो है, इसका मतलब d y by d x, इसका जो डिफरेंशिएशन वो क्या होगा, जी एक्स जीरो के इक्वल होगा, मतलब h dash h dash x जो होगा वो जीरो होगा, ठीक है। तो इसका डिफरेंशिएशन करते हैं तो वो कितना आएगा, थ्री एक्स स्क्वायर और माइनस में थ्री हो जाएगा और इक्वल टू जीरो, इसका मतलब x square minus one equal to कितना, जीरो, इसका मतलब एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, प्लस माइनस वन, ठीक है। तो प्लस माइनस वन मतलब यहाँ पर क्या होगा, वन होगा, और यहाँ पर हमारा होगा माइनस ऑफ वन, ठीक। अब देखो मेरा जी एक्स क्या है, एक parallel to x axis line होगी, ठीक है। तो अगर मैं मान लेता हूँ कि मेरा जी एक्स कुछ इस तरह से है, ये लो जी एक्स कुछ इस तरह से, और इसको टच करता हुआ जा रहा है, ठीक है, ये टच करता हुआ जा रहा है यहाँ पर, और यहाँ पर वैल्यू कितनी है वो भी निकाल लेते हैं। चलो एच ऑफ वन निकालते हैं हम, तो एच ऑफ वन के इक्वल ही तो ये होगा, तो एच ऑफ वन जो होगा वो कितना हो जाएगा, देख लो यहाँ पर वन रखूँगा तो ये वन माइनस थ्री आएगा, तो वन माइनस थ्री ये कितना होगा, माइनस ऑफ टू के इक्वल, तो यहाँ पर आएगा हमारा माइनस ऑफ टू, ठीक है।
तो अब देखो, और यहाँ पर एच एफ माइनस वन कितना आएगा, ये आएगा अपना टू के इक्वल, ठीक है। तो मैं एक ग्राफ एक और प्लाट कर देता हूँ, y is equal to two का लाइन, ये लो y is equal to two का भी लाइन एक ड्रॉ कर लिया। ये अपना कितना है, y is equal to two है, y क्या अपना g x is equal to two है, ठीक है। अगर मैं इसको हटाऊँ, ये y को हटाओ, जी एक्स मैं लिख दूँ कि ये मान लो g x is equal to two के इक्वल था और यहाँ पर अपना g x is equal to minus of two है। तो ये देख लो, मुझे बोला गया है कि मुझे चाहिए एक negative root, देखो एक negative root चाहिए, टू positive root चाहिए। तो रूट क्या होता है, जहाँ पर ये ग्राफ एक दूसरे को क्या करें, इंटरसेक्ट करें। तो इस वाले पे इंटरसेक्ट कहाँ कहाँ पर कर रहा है, ये दो पॉइंट पे कर रहा है। इस वाले पे इंटरसेक्ट कहाँ पे कर रहा है, ये दो पॉइंट पे कर रहा है, ठीक है। और एक negative चाहिए और दो पॉजिटिव चाहिए, तो इन दोनों में दो ही रूट हैं, तो तीन रूट तो है नहीं, तीन जगह कट ही नहीं कर रहा है कि तीन रूट है, मतलब ये तो अपना नहीं हो सकता जी एक्स की वैल्यू, ठीक है। ये जी एक्स की वैल्यू नहीं हो सकती और ये भी जी एक्स की वैल्यू नहीं हो सकती, ठीक है। अब मुझे चाहिए एक negative और दो पॉजिटिव, ठीक। तो अगर मैं यहाँ पर कहीं बीच में, इन दोनों के बीच में अगर जी एक्स ले लेता, ठीक है, तो चलो एक मैं ग्राफ बनाता हूँ इन दोनों के बीच में, ठीक। तो ये अपना एक लाइन होगी इन दोनों के बीच में, ठीक है, इस तरह से हमने ले लिया। तो ये कहाँ कहाँ पर कट कर रहा है, यहाँ पे कट कर रहा है, यहाँ पे कट कर रहा है और यहाँ पे कट कर रहा है, तीन जगह पे कट कर रहा है, है कि नहीं। और तीन जगह पे कट कर रहा है और यहाँ पर कौन सी रूट होगी, यहाँ पर कहीं कोई रूट होगी और यहाँ पर एक कोई रूट होगी, यहाँ पर कोई रूट होगी, ठीक है। मुझे चाहिए वन negative और दो पॉजिटिव, तो देखो यहाँ पर दो रूट जो हैं वो पॉजिटिव ही तो आएंगे, एक्स की पॉजिटिव डायरेक्शन में है ये, तो यहाँ पर positive root ही तो आएंगे, ठीक है। और इसी तरह यहाँ पर negative root आएंगे, एक negative, और यही हमको चाहिए ही था कि दो पॉजिटिव हो और एक negative हो। इसका मतलब कि मेरा, और ये कब तक सेटिस्फाइड है, अगर मैं इसके जस्ट ऊपर ले लेता, इसके जस्ट ऊपर ले लेता तो देखो यहाँ पर, यहाँ पर कहाँ पर कट करता वो देख लो। यहाँ पर अगर मैं ले लेता तो यहाँ पे कट करता कुछ इस तरह से, ठीक है। तो यहाँ पर एक कट करता और एक यहाँ पे कट करता और एक यहाँ पर, तो यहाँ पर देखो दो negative root हो गए और एक positive root हो गया। हमको ये नहीं चाहिए था, हमको चाहिए एक negative और दो पॉजिटिव, मतलब ये भी नहीं हो सकता, ठीक है। तो जो नहीं हो सकता वो उसको मैं हटा रहा हूँ, तो ये नहीं हो सकता, ठीक है। और, और क्या नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता, ठीक है। और साथ ही साथ ये भी नहीं हो सकता। इसका मतलब कि मेरा जो g की वैल्यू वेरी कर सकती है, मतलब जी एक्स की जो वैल्यू वेरी कर सकती है वो यहाँ से लेकर यहाँ के बीच में ही वेरी कर सकती है। यही अपना क्या होगा, जी एक्स रिक्वायर्ड होगा, ठीक है। तो मतलब जी एक्स की वैल्यू जीरो से माइनस टू के बीच में लाई कर रही है, ठीक है। मतलब कि जी एक्स की वैल्यू कहाँ से लाई कर रही है, जीरो से माइनस टू के बीच में, ठीक है। मतलब माइनस टू से जीरो के बीच में, ठीक है। लिख लो माइनस टू से जी एक्स की वैल्यू ज़ीरो के बीच में लाई कर रही है, ठीक है। ना ना माइनस टू पर लाई कर, ना एक्स इक्वल टू ज़ीरो पर लाई कर रही है, मतलब यहाँ पर भी ये वाली नहीं होना चाहिए हमको, नहीं चाहिए क्योंकि यहाँ पर टू रूट्स आ जाएँगे, और ना ही हमको ये चाहिए x equal to minus two चाहिए, ठीक है, ये भी नहीं चाहिए, हमें इन दोनों के बीच का ही चाहिए। इसका मतलब, और जी एक्स क्या था अपना, के था माइनस में, तो ये कर लो, ये माइनस टू से ज़ीरो के बीच में, तो अगर मैं माइनस से मल्टीप्लिकेशन कर दूँ तो क्या आएगा, यहाँ पर आएगा साइन रिवर्स हो जाएगा, ये हो जाएगा two is greater than k is greater than zero. इसका मतलब कि के जो होगा अपना ज़ीरो से लेकर टू तक के बीच में होना चाहिए, ठीक है। ये होगा अपना आंसर। चलो ऑप्शन में मिला लेते हैं, ज़ीरो से टू के बीच में ऑप्शन नंबर टू सही है। होप आपको समझ में आया होगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।